चलिए दोस्तों, आप लोगों ने कचौड़ी तो बहुत ही खाई होंगी, पर आज मैं नए तरीके की कचौड़ी बना रही हूँ, आलू और मटर की मिक्स कचौड़ी। आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी और बच्चे बहुत ही अच्छे से खा लेते हैं। तो यहाँ पर आलू को और मटर को उबाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं सात आलू और यहीं पे मैं डाल लेती हूँ मटर। मटर अभी सीज़न में ठंडियों में बहुत ही आ रही है मटर, तो मटर सस्ती भी है। तो यहाँ पर मैं आज मटर की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैंने आलू और मटर उबालने के लिए रख दिया है और तब तक मैंने यहाँ पर दो प्याज मीडियम साइज़ के काटे हैं, दो तीन हरी मिर्च काटी हैं और धनिया मैंने काट करके रख ली है। तो आप देख सकते हैं इधर हमारे आलू भी उबल चुके हैं। तो यहाँ पर मैंने आलू उबाल लिए हैं और आलू का छिकला जो था वो मैंने निकाल दिया है और आलू हल्के से ठंडे हो गए हैं। तो आलू को मैं गिलास की मदद से फोड़ लूँगी। अगर आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं, पर यहाँ पर मैं आलू इससे फोड़ूंगी गिलास से, जिसमें कि हमारे आलू एकदम बिल्कुल महीन हो जाएंगे। और अब मैं डाल लेती हूँ मटर। मटर हमारी एकदम बिल्कुल पक गई है अच्छे से। तो मटर को भी हल्की सी फोड़ना है, जिसमें कि हल्की हल्की मैं फोड़ूंगी, एकदम बिल्कुल महीन नहीं करना है। दोनों चीज़ें अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं और मिक्स करके अब मैं इसमें डाल देती हूँ मसाले। तो यहाँ सबसे पहले मैंने लिया है जो मैंने बारीक बारीक सा प्याज काटा है वो मैं डाल देती हूँ। और यहाँ मैंने तीन से चार हरी मिर्च बारीक बिल्कुल काटी हैं। और यहीं पर मैं ले लेती हूँ हरी धनिया, ढेर सारी मैंने हरी धनिया डाली है, इस सीज़न में तो बहुत ही आ रही हरी धनिया। और यहाँ पर मैं अजवाइन ले लेती हूँ आधी चम्मच। अजवाइन इसमें डालना बहुत ही ज़रूरी है, ये हाजमे के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। और यहाँ पर मैंने थोड़ी डाली है लाल मिर्च चटपटे के लिए। और यहाँ पर मैं ले लेती हूँ थोड़ा सा धनिया पाउडर आधी चम्मच और आधी चम्मच मैंने जीरा, खड़ा जीरा डाला है, पिसा नहीं डाला है, आप चाहे तो पिसा भी डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, चुटकी भर हींग। और अब यहाँ पर मैं ले लेती हूँ एक चम्मच भरकर मैंने लिया है चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप अमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो सभी मसाले मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और मिक्स करके रख देती हूँ साइड में। यहाँ पर मैंने आटा पहले से गूँथ कर रखा था और आटे में मैंने तेल और नमक डाल करके गूँथा था। एकदम मेरा आटा सॉफ्ट है। तो यहाँ पर मैंने छोटी छोटी सी लोई काट ली है और लोई को मैं एकदम बढ़िया से कटोरी साइज में कुचिया लेती हूँ और कुचिया के मैंने इसमें एक चम्मच जो मैंने पेस्ट बनाया और मैंने अच्छे से भर लिया है। और भर करके अब मैं अच्छे से बंद कर देती हूँ और बंद करके इसका जो ऊपर का आटा होता है ना वो मैं निकाल लूँगी, जिसमें कि बीच में हमें मोटापन ना लगे और हमारी जो कचौड़ी है बहुत ही अच्छी एकदम फूली फूली सी बने। तो यहाँ पर पहले मैं हाथ से इस तरीके से कुचिया लूँगी और कुचिया के इसको हाथ से भी पैक आप बना सकते हैं। और अगर आपको हाथ से नहीं बन रही है तो आप बेलन ले करके और हल्के हाथ से इसमें बेलन भी फिरा सकती है। इस तरीके से मैंने बेलन से भी कर दिया है। तो यहाँ पर बेलन से भी आप बना सकते हैं। तो ये हमारी कचौड़ी बन करके रेडी हो गई है। तो अब चलते हैं इनको फ्राई करने। तो यहाँ पर मैंने तेल पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ कचौड़ी और यहाँ पर एक एक करके डालूँगी। हमारी जितनी इसमें आएँगी उतनी ही मैं डालूँगी। तो यहाँ पर मैं तीन तीन करके डालूँगी और अच्छे से हमारी कचौड़ी एक साइड बढ़िया से पक जाएँगी तभी मैं इनको निकालूँगी। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से डाल देते हैं और डाल करके आप देख सकते हैं एक साइड ये पक चुकी हैं। तो यहाँ पर मैं इनको पलटा देती हूँ और इनको करारी होने तक धीमी आंच में मैं सेकूँगी, जिसमें कि हमारी एकदम करारी करारी सी बने। तो आप देख सकते हैं कचौड़ी एकदम बढ़िया सी फूली फूली हमारी कचौड़ी बनी है और हमने कचौड़ी बन कर के रेडी कर ली है। और यहाँ पर हरी धनिया की चटनी भी पीसी है और सॉस, टमाटर सॉस है। अगर आप चाहें तो हरी धनिया के साथ या सॉस के साथ। तो दोस्तों ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब।